जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। पिछले कुछ दिनों में Himanta Biswa Sarma और Mehbooba Mufti के बीच में कई सारे हीटेड एक्सचेंजेस हम कह सकते हैं जो कि मीडिया के माध्यम से हुए हैं, और वो कई सारे ऐसे मुद्दों के ऊपर हुए हैं जो मुद्दे भारत में गंभीर माने जाते हैं। अब ऐसे में Himanta Biswa Sarma के ऊपर Mehbooba Mufti ने पिछले कुछ समय में काफ़ी ज़्यादा गंभीर आरोप लगाए, जिनके जवाब भी Himanta Biswa Sarma ने काफ़ी माकूल तरीके से दिए थे। लेकिन एक बार फिर से एक नया विवाद खड़ा कर दिया है Mehbooba Mufti ने, और इस बार उन्होंने क्या कुछ कहा है और कैसा रिस्पॉन्स उनको मिलने की उम्मीद है, इसी बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और पीडीपी प्रमुख Mehbooba Mufti ने सोमवार को Assam के मुख्यमंत्री Himanta Biswa Sarma पर निशाना साधा। महबूबा ने Assam के सीएम पर मदरसा के नाम पर राजनीति करने का आरोप लगाते हुए कहा कि वो सांप्रदायिक राजनीति में अपने साथियों से दो कदम आगे रहने की कोशिश कर रहे हैं। Mehbooba Mufti ने टिप्पणी Himanta Biswa Sarma के मदरसा पर दिए गए बयान के बाद कही है। दरअसल Himanta Biswa Sarma ने रविवार 22 मई को दिल्ली में आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान कहा था कि अब देश के सभी स्कूलों में एक समान सामान्य शिक्षा पर जोर देना चाहिए। इस दौरान उन्होंने एक बार फिर मदरसों को खत्म करने की वकालत करी। Assam के मुख्यमंत्री ने साथ ही ये भी कहा कि मदरसा शब्द का अस्तित्व पूरी तरह से खत्म हो जाना चाहिए। अब बच्चों को डॉक्टर, इंजीनियर, प्रोफेसर और वैज्ञानिक बनने के लिए पढ़ाई करनी चाहिए। इस बात पर आगबबूला जम्मू कश्मीर के पूर्व सीएम ने कहा कि प्रतिस्पर्धा यहाँ पर चल रही है। क्या वे गुजरात मॉडल, यूपी मॉडल लागू करना चाहते हैं या Assam के मुख्यमंत्री ध्रुवीकरण की राजनीति में दो कदम आगे रहना चाहते हैं? वो इस देश की जड़ों को नेस्तनाबूद करने की कोशिश कर रहे हैं। जिस संविधान पर ये देश टिका है, अब इसे अलग किया जा रहा है। पीडीपी प्रमुख Mehbooba Mufti ने आगे कहा कि मुस्लिमों को परेशान करने के लिए भाजपा के मुख्यमंत्रियों के बीच में होड़ लगी हुई है कि कौन इन्हें ज़्यादा परेशान कर सकता है। इसलिए मंदिर और मस्जिद का मुद्दा उठाया जा रहा है और देश को Gujarat model, UP model, Assam model और एमपी मॉडल में बदलने का प्रयास किया जा रहा है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि भाजपा के नेता और मुख्यमंत्री अंग्रेजों की तरह व्यवहार कर रहे हैं। जिस तरह ब्रिटिश राज में हिंदुओं को मुस्लिमों के खिलाफ खड़ा किया गया था, ठीक उसी तरह आज भी लोगों को धर्म के नाम पर लड़ाया जा रहा है। मुस्लिमों को लगातार भड़काया जा रहा है ताकि ये लोग गुजरात और यूपी में उस तरह के एक और कांड को फिर से दोहरा सकें। पूर्व मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि सब हालातों पर प्रधानमंत्री Narendra Modi खामोश हैं। वो देश के प्रधानमंत्री हैं, लेकिन उनकी चुप्पी पर उनकी पार्टी भाजपा समझती है कि वो जो कर रहे हैं सब ठीक है। बता दें कि सीएम शर्मा ने मदरसों को मानवता का दुश्मन बताते हुए रविवार 22 मई को ये कहा था कि ये मदरसा शब्द ही विलुप्त हो जाना चाहिए। जब तक मदरसा दिमाग में घूमेगा तब तक बच्चा कभी डॉक्टर या इंजीनियर नहीं बन पाएगा। यदि ये बातें बच्चों को सिखाई जाएं तो बच्चे खुद ही मदरसे ना जाएं। मदरसे में बच्चों का दाखिला ही मानवाधिकार के उल्लंघन के लिए करवाया जाता है। आप खूब कुरान पढ़ाइए, लेकिन सबसे ज़्यादा गणित और विज्ञान पढ़ाएं। बच्चों को आप घर में मजहबी बातें पढ़ाएं। मतलब सीधी सी बात उन्होंने कहा है कि भैया जो चीज़ें जिस तरीके से चलनी चाहिए उसी तरीके से चलाई जाएँ तो बेहतर है। मतलब जहाँ पर पढ़ाई होनी चाहिए वहाँ पढ़ाई हो, और जहाँ पर धर्म की बात होनी चाहिए वहाँ धर्म हो। लेकिन हर जगह पर आपको ये नहीं करना चाहिए कि भाई नहीं, हम तो मज़हब की ही बात करेंगे और इंकलाब और जिहाद पता नहीं क्या क्या चीज़ों के बारे में हम बोलेंगे। इसीलिए Himanta Biswa Sarma ने कहा है कि भाई समान रूप से पढ़ाई होनी चाहिए, जिससे कि कोई भी व्यक्ति बच्चों की मासूमियत का फ़ायदा उठाकर उनको गलत चीज़ें ना पढ़ाएं। आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।